नमस्कार भाइयों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे। देखिए, आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि आपके पास यानी जिनका एग्जाम सात अगस्त को है उनके पास पंद्रह दिन बचा है या सोलह दिन बचा है, आखिर इस पंद्रह दिन में क्या पढ़ना चाहिए। देखिए, शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, अंतिम समय में घबराहट होती है कि क्या पढ़े, क्या छोड़े, क्या करे, नहीं करे। तो हम आपको बता रहे हैं कि अंतिम पंद्रह दिन कैसे प्लानिंग के साथ पढ़, पढ़ना है, पहला। दूसरा कंफ्यूजन ये बात का हो रहा है कि आपके पास दो ठो एग्जाम पैटर्न मिल गया। पहला एक अक्टूबर 2023 को जो हुआ था दोनों शिफ्ट में वो है, दूसरा आपका न्यू सिलेबस आ गया है, ये है। तो आखिर हम सभी को कौन से पैटर्न के अनुसार पढ़ना चाहिए, आखिर बिहार पुलिस में कौन से पैटर्न से आपके क्वेश्चन पूछे जाएगा, इस वीडियो में आपको पूरे डिटेल से बताएंगे। साथ में जो साथी नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस क्लास पर आपको नाइन्थ क्लास टेंथ क्लास का एनसीईआरटी संपूर्ण चैप्टर वाइज पढ़ाया जा रहा है, जो आपका तीस तारीख से पहले ही कंप्लीट होगा, इसलिए सब्सक्राइब अनिवार्य कर लेना है। देखिए, एक अक्टूबर पैटर्न पहले समझिए, उसके बाद न्यू सिलेबस के बारे में आपको समझाएंगे। ठीक, एक अक्टूबर को आपको एग्जाम हुआ, इसमें दो शिफ्ट में आपका एग्जाम होता है। इसमें आपका जीके, जीएस, मैथ, ठीक, उसके बाद hindi, इंग्लिश, उसके बाद रीजनिंग का एक से दो प्रश्न डाला गया था। ये पैटर्न था। ये जो पूछा गया था इस टाइम आपका सिक्स क्लास से लेकर टेंथ क्लास को पूरा फॉलो किया गया था, यानी कि बोला गया था टेंथ लेवल के क्वेश्चन पूछेंगे तो सिक्स से टेंथ को हम लोग फॉलो कर रहे थे, कोई दिक्कत नहीं, वही पूछा भी, बहुत बेहतरीन एग्जाम भी गया, लेकिन कारण रहा पेपर लीक का, जिसके कारण रद्द हो गया। दूसरा आपके पास आया नया वाला सिलेबस। नया वाला सिलेबस जब आता है तो इसमें बोला हम नाइन्थ क्लास और टेंथ क्लास, कौन दो क्लास, कौन कौन सा, नाइन्थ क्लास और टेंथ क्लास, ठीक, बोला कि नाइन्थ क्लास और टेंथ क्लास से हम आपका GK plus GS plus Hindi plus English पूछेंगे। नाइन्थ क्लास और टेंथ क्लास से आपका सामान्य अध्ययन और सामान्य विज्ञान, hindi, इंग्लिश के क्वेश्चन पूछेंगे। तो अधिकतर लोग का यही प्रश्न है कि अभी हम पंद्रह दिन कौन सा पैटर्न पढ़ें। देखिए, अगर आपको इस बार बिहार पुलिस में सफलता लेना है एक बात ध्यान रखिए कि आपका एक अक्टूबर के दोनों शिफ्ट में 50 से 60 ऐसे टॉपिक थे जो दोनों शिफ्ट में पूछे गए थे। उस टॉपिक को हर हाल में रिवाइज कर जाना, यानी उसको भी पढ़ते रहना है। बिहार पुलिस है, इसका कोई माई बाप नहीं है कि कहाँ से क्वेश्चन पूछेगा। हो सकता है कुछ इसमें से भी पूछ दे कि 50 टॉपिक जो है 60, इसको हर हाल में रिवीजन करते चलना है। 15 दिन बचा है, कोई भी ज्यादा इसमें नया चीज नहीं पढ़ना है। आखिर ये 50 से 60 टॉपिक आपको मिलेगा कहाँ बेहतरीन ढंग से टॉपिक भाई? तो देखिए आपके सामने स्क्रीन पर एक बैनर दिखाई दे रहा है, इसमें आपको पूर्ण रूप से नया पैटर्न और पुराना पैटर्न दोनों का पीडीएफ मिल जाएगा मात्र निन्यानवे रुपया में। फोन पे नंबर दिखाई दे रहा है, उस पर आप फोन पे पर निन्यानवे रुपया पे कीजिएगा। व्हाट्सअप नंबर दिखाई दे रहा है, उस व्हाट्सअप पर स्क्रीनशॉट भेजकर टेलीग्राम नंबर बोलिएगा, जोड़ दिया जाएगा। आपको ये 50 से 60 जो टॉपिक है, 50 से 60 पेज में है, ये सबसे बेहतरीन ढंग में मिल जाएगा। इसको रिवीजन कर जाना है, ठीक। तो यहाँ से आपका 1 अक्टूबर का एग्जाम पर पैटर्न एकदम तैयार हो जाएगा। ज्यादा से ज्यादा इसको रिवीजन ही करना है, इसमें नया चीज नहीं पढ़ना है। ये आपको वहां मिल जाएगा, हर हाल में पीडीएफ ले लीजिएगा। देखिए जीवन में निन्यानवे रुपया कोई बड़ा चीज नहीं है, चाहते तो हम फ्री में दे देते, लेकिन हम चाह रहे हैं कुछ अपने टेक्नोलॉजी को बढ़ाने के लिए, इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट करके हाथ जोड़ जोड़ के बोले हैं कि आप पे कीजिए, पीडीएफ लीजिए, बेहतरीन पीडीएफ है, ऐसा मार्केट में कहीं नहीं मिलेगा। दूसरा है कि अपन नाइन्थ टेंथ क्लास का जीके जीएस खूब पढ़िए, और ये आप पीडीएफ जब लीजिएगा तो इसमें आपको दोनों मिल जाएगा, ये भी मिल जाएगा, ये भी मिल जाएगा। नाइन्थ टेंथ का भी एकदम चैप्टर बाय चैप्टर बेहतरीन ढंग से दोनों पीडीएफ आपको मिल जाएगा, कहीं कुछ पढ़ने का जरूरत नहीं होगा। तो अंतिम पंद्रह दिन ताबड़तोड़ इसका रिवीजन और नाइन्थ टेंथ का जीके जीएस पढ़िए, और ज्यादा हो तो साइट मत होइए, ये सोचिए कि हम जो पढ़े हैं वही एग्जाम में पूछेगा। कल या परसों से हम आपको दोपहर में मैथ और hindi सबसे बेहतरीन तैयारी करा देंगे। सुबह शाम जो क्लास चलता है जीके और जीएस का वो चलते रहेगा, इसलिए आप सभी अभी ज्यादा से ज्यादा रिवीजन कीजिए। अंतिम समय में रिवीजन ही आपका रिजल्ट बनाता है। नाइन्थ टेंथ नया पैटर्न डाला है तो इसको भी पढ़ना है। और कोई प्रॉब्लम है पीडीएफ कैसे लेना है तो कमेंट में वो वीडियो का लिंक डाल चुके हैं, आप वहां से वीडियो देखिएगा, संपूर्ण कुछ समझ में आ जाएगा। बेहतरीन ढंग से तैयारी कीजिए, पुराना सिलेबस पर भी फोकस करना है, नया पर भी फोकस करना है, केवल नया वाला पर निर्भर नहीं रहना है। बिहार पुलिस का कोई माई बाप नहीं होता है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। आज के वीडियो के लिए आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।